प्रदेश के सड़कों पर रफ्तार ने कहर बरपा दिया है रफ्तार भी ऐसी जिसके चपेट में आने से कई जिंदगया मौद के अंधिरे में खो जाती हैं ऐसा ही कहर बरपा जंपद हातरस में जहां पांच लोग मौद के रफ्तार में zundगी की जंग हार गये तो वहीं चार लोग अभी जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं आपको बता दें कि हात्रस के कोटवाली चंदपा शेत्र के बाइपास रोड पर एक बैटरी रिक्षा को तेज रफतार से आ रही रोडवेस बसने टकर मार दी जोरदार भिडंत में सवारियों से भरे इरिक्षा के परखच्चे उड़ गए बता दें कि चंदपा थाना शेत्र के गाउं नगला रची निवासी मनवीर सिंग पुत्र राजन सिंग हात्रस से सवारियों इरिक्षा में बठा कर गाउं कोटा लिजा रहा था सुबह साड़े ग्यारा बजे आगरा अलिगट राजमार्ग का पूरा चोराहे पर आगरा के तरफ से आ रही खतौली डिपो के रोडवेस बस ने इरिक्षा में टक्कर मार दी हादसे में इरिक्षा के परखच्चे उड़ गए समेट दो अन्य लोग घायल हो गए हादसे के सुषना मिलने पर जिला अस्पताल में डियम अर्चना वर्मा और एसपी देवेश कुमार पांड़े भी मौके पर पहुंचे चिकित्सक ने 40 साल के पपू और 72 वर्षिय रशीद खां को उम्रत घूशित कर दिया कुछ देर बाद एक बच्चे सहीद तीन अन्य घायलों ने भी दम तोड़ दिया अन्य घायलों को गंभीर हालत में अलिगर ड्रेफर किया गया है हादसे के जुआनकारी जब मिर्तकों के स्वजनों को हुई तो वो पोस्ट माटम हाउस पहुंचे बाई पास पे करीब 11 बजे एक रिक्षा और बसमें टककर से रखटना हुई है इसमें अब तो पांच लोगों की दुखन बित्री हुई है अचा घटना इस तल कहा रहा क्या रहा हाथसे के बाद परिवार के लोगों का रोडो कर बुरा हाल है हाथसे के बाद कपूरा चौराहे पर पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है मौके से पुलिस ने रोडवेज बस को कोत वाली भेजा और चाला को हिरासत में ले लिया और आगे की जाँच शुरू कर दी है पंज हमसे जुडे रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन को दूबाए